नमस्कार बच्चों, मैं अमरनाथ झा आपके समक्ष कक्षा दसवीं का गणित का वर्कशीट संख्या तेईस लेकर के उपस्थित हुआ दिनांक एक सितंबर 2021 के लिए है। इसमें हमारा टॉपिक है दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म में बदल बदले जा सकने वाले समीकरण, जो देखने में तो रैखिक युग्म समीकरण नहीं लगता है, लेकिन उसको रैखिक युग्म समीकरण के रूप में बदलते हैं, उसका कंटिन्यूएशन है। यानी इससे पहले वाले वर्कशीट में भी हम इस तरह की जानकारी हासिल करे हुए हैं, यानी उसमें भी हमारा टॉपिक यही था। आइए अब सवाल की तरफ चलते हैं। अब पहला सवाल दिया हुआ है, ऋतु धारा के अनुकूल दो घंटे में 20 किलोमीटर तैर सकती है और धारा के प्रतिकूल दो घंटे में चार किलोमीटर तैर सकती है। अब ये धारा के अनुकूल और प्रतिकूल क्या होता है बच्चों? बच्चों आपने बचपन में साइकिल चलाया होगा तो उसमें साइकिल में क्या होता है, जिधर हवा बह रही होती है, मान लीजिए जो किधर हवा बह रही है और इधर ही इसी डायरेक्शन में आप साइकिल भी चला रहे हैं, तो ये दोनों ऐड हो जाएगा, तो ये होता है धारा के अनुकूल। इसमें हम लिखेंगे धारा के या हवा के अनुकूल, और प्रतिकूल यानी इधर से आप चला रहे हैं साइकिल और इधर से हवा बह रही है, यानी एक दूसरे के अपोजिट में हो, तो ये होता है धारा के प्रतिकूल या हवा के प्रतिकूल। इसमें क्वेश्चन में धारा है और आप साइकिल की बात कर रहे थे तो साइकिल में हवा होगा, तो धारा के प्रतिकूल, तो इसकी चर्चा की गई है। अब कह रहा है सवाल की तरफ आए, धारा की प्रतिकूल अनुकूल दो घंटे में 20 किलोमीटर, तो धारा के अनुकूल क्या हो जाएगा, दोनों जुड़ जाएगा। मान लेते हैं ऋतु की शांत जल में चाल एक्स किलोमीटर पर आवर है और धारा के की चाल वाई किलोमीटर यहाँ पे दिया हुआ है ना, उसी को हम मानते हैं स्थिर जल में तैरने की चाल। तो स्थिर जल में तैरने की चाल मान लेते हैं ऋतु की स्थिर जल में तैरने की चाल एक्स किलोमीटर पर आवर और धारा की चाल, धारा की चाल वाई किलोमीटर पर आवर। तो धारा के अनुकूल क्या हो जाएगा, धारा के अनुकूल हो जाएगा, यहाँ पे देखिए अपने हिसाब से, तो धारा के अनुकूल क्या हो जाएगा एक्स प्लस वाई धारा के अनुकूल, और धारा के प्रतिकूल क्या हो जाएगा एक्स माइनस वाई। अब प्रश्न से चलते हैं, एक फॉर्मूला है चाल बराबर, देखिए ये चाल है, ये चाल है और ये समय है, ये दूरी है, तो इसमें संबंध क्या है, दूरी इजकल टू होता है दूरी बराबर में या चाल बराबर में, चाल बराबर में फॉर्मूला फिजिक्स में पढ़े हैं दूरी बट्टा समय, तो समय is equal to यानी यहाँ पे लिखा है समय is equal to दूरी बटे चाल, तो उस हिसाब से क्या होगा हमारे पास, इधर भी समय लीजिए दो किलोमीटर, मतलब डिस्टेंस अपॉन में स्पीड बराबर में टाइम, तो इसी का फॉर्मूला यूज करना है। तो 20 किलोमीटर जा रहा है तो 20 किलोमीटर, और चाल क्या है एक्स प्लस वाई, धारा के अनुकूल जा रहा है, तो ये जा रहा है दो घंटे में, तो इसको आ, काटना चाहे तो 10 हो जाएगा, तो ये हो जाएगा x plus y equal to ten, cross multiply करेंगे तो। अब धारा के प्रतिकूल कह रहा है, तो यानी दो घंटे में चार किलोमीटर, तो वहां पे चार बटे x minus y equal to हो जाएगा दो घंटे में, तो दो घंटे। इसको भी सॉल्व करें तो x minus y equal to हो जाएगा चार बटे दो, तो यानी दो। आपके पास अपने इक्वेशन ये आ गया एक, और दूसरा इक्वेशन यहाँ पे लिखे x plus y, x minus y equal to two, तो ये दूसरा इक्वेशन हो गया। एक बार दोनों को जोड़ दे और दोनों को घटा दे, तो x plus मतलब यहाँ पे लिखें equation one plus equation two, तो क्या हो जाएगा टू, आइए पहले करें x plus y equal to दस, तो और x minus y equal to two, अब माइन प्लस करते तो कुछ साइन बदलता नहीं है, तो two x equal to twelve, तो x, x equal to क्या हो जाएगा, x equal to हो जाएगा छः, बारह बटे दो। और दोनों को एक बार माइनस करते हैं, इक्वेशन वन माइनस टू से क्या हो जाएगा, x plus y equal to दस था और x minus y equal to दो, माइनस करते ही सबका साइन बदल जाता है, ये माइनस था तो प्लस हो जाएगा, ये तो कट गया, ये हो जाएगा two y equal to twelve, ये घटाएंगे माइनस एट, तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी, y की वैल्यू आ जाएगी माइनस आठ को दो से करते हैं, सॉरी माइनस आठ नहीं आठ रहेगा, दस में से आठ गया तो ये दस में से दो गया तो आठ, यहाँ पे माइनस नहीं होगा, दस में से आठ गया, दस में से दो गया तो आठ, तो ये हो जाएगा चार। तो x की वैल्यू आ गई और y की वैल्यू आ गई। अब आते हैं यहाँ पे जो दिया गया है तो उसमें देखिए x की वैल्यू भी यहाँ पे छः है और y की वैल्यू चार है, तो ये हो गया x की वैल्यू छः और y की वैल्यू चार। अब सवाल के हिसाब से लिखे जो हमने लिया था, रितु की शांत जल में चाल छः किलोमीटर पर आवर और धारा की चाल चार किलोमीटर पर आवर।
दूसरा सवाल है, आठ पुरुष, पहले तो यहाँ पे एक गलती लिया गया है, क्योंकि यहाँ पे देखिए सवाल में ट्वेल्व लिया गया है तो यहाँ पे भी आप बारह लिखें, बारह यूज़ करें। आठ पुरुष और बारह महिलाएँ किसी काम को, किसी कार्य को दस दिनों में पूरा कर सकते हैं, जबकि छह पुरुष और दस आठ महिलाएँ उसी काम को चौदह दिनों में पूरा कर सकते हैं तो एक पुरुष या एक महिला अकेले उस कार्य को कितने दिन में कर सकेंगे? तो सबसे पहले हम एक दिन का काम निकाल लेंगे, लेकिन इस लाइन को अंडरलाइन करें, एक पुरुष या एक महिला उस अकेले उस कार्य को कितने दिन में करते, तो यही आपको मानना है। मान लीजिए कि एक पुरुष कार्य को एक्स दिनों में, यहाँ एक पुरुष एक काम को एक्स दिनों में तथा उसी कार्य को महिला वाई दिनों में पूरा कर सकती है। अब इतने दिनों में पूरा कर सकते हैं, लेकिन सबका एक एक दिन का काम निकालना है। तो एक दिन में एक आदमी कितना करेगा, एक्स दिन में पूरा करता है तो एक बटे एक्स एक दिन में एक पुरुष करेगा, और एक दिन में एक औरत कितनी करेगी, एक महिला कितनी करेगी, एक बटे वाई। अब प्रश्न की तरफ चलते हैं, तो कह रहा है आठ पुरुष अपने हिसाब से बनाने की प्रयास करें, आठ पुरुष और बारह महिलाएँ, तो आठ पुरुष यहाँ पे आठ और एक्स और बारह महिलाएँ तो बारह बटे वाई। दस दिनों में तो सबका एक दिन का काम निकाल रहे, आठ पुरुष का एक दिन का काम और ये भी वाई बारह और महिलाओं का एक दिन का काम, तो एक दिन में ये दस दिनों में पूरा करता है तो एक बट्टे दस काम हो, मतलब वन अपॉन हो जाएगा। उसी प्रकार ये दूसरा इक्वेशन है, छह पुरुष तो छह बटे एक्स और आठ महिलाएँ एट बटे वाई is equal to चौदह दिन में तो एक बटे चौदह। अब ये आपके पास दो इक्वेशन आ गए, इसको आप सॉल्व करिए, इक्वेशन वन और इक्वेशन टू। पहले आ, या तो इसको माने या फिर पुट करें, पहले पुट या एक्स वन बाई एक्स बराबर में यू तथा one by y is equal to v रखने पर क्या हो जाता है, आपके पास जो समीकरण आएगा ये आ जाएगा एट यू प्लस बारह we equal to एक बट्टे दस, और ये हो जाएगा छः you plus आठ we equal to एक बट्टे चौदह। इसको मान लें समीकरण एक और इसको समीकरण दो। अब हम वही पुरानी विधि आ, किसी एक को बराबर करें, चाहे तो एलसीएम लेकर के करें या जैसे भी, तो इक्वेशन एक और इधर इक्वेशन दो। अब दोनों का एलसीएम होगा आठ तिरिया चौबीस, तीन से करना है तो इसको समीकरण एक को करें तीन से, इसको चार से, और देखें सेम साइन है, समान चिन्ह है तो माइनस करते हैं, तो ये हो जाएगा आपके पास आठ या चौबीस, चौबीस यू चौबीस you plus बारह तिया छत्तीस we is equal to तीन बटे दस। और इसको करते हैं तो ये हो जाता है छः चौक चौबीस चौबीस you plus आठ चौक बत्तीस वी और चार बटे चौदह। चाहे तो आप इसको काट भी सकते हैं, इसको ये करें तो ये हो जाएगा दो बटे सात। अब इसको हमने माइनस किया है, माइनस माइनस माइनस, ये तो कट गया, ये बचा चार यू और ये बचा तीन बटे दस में से दो बटे सात गया। इसको करते हैं तो यह हो जाता है सत्तर और सात या इक्कीस में से बीस गया, यानी एक बटे सत्तर। तो u is equal to ये आया तो u is equal चार यू बराबर यह था तो u is equal to क्या हो जाएगा एक बटे दो सौ अस्सी, आपका u का वैल्यू आ गया। अब आ, क्या करें, इक्वेशन को दूसरे v वाला टर्म बराबर करते हैं, इक्वेशन वन को और इक्वेशन टू को। अब पहले हमने u वाला बराबर किया बराबर किया था, v वाला बराबर करें तो आ, इसका एलसीएम चौबीस होगा तो आ एक को करते हैं, एक को समीकरण समीकरण एक को दो से और समीकरण दो को तीन से, और आपस में घटाएंगे क्योंकि समान चिन्ह है। तो हम करते हैं तो यह हो जाएगा आठ दुना सोलह you plus बारह दूनी चौबीस we is equal to दो बटे दो बटे दस, जिसको काट करके हो जाता है एक बटे पाँच, और यहाँ पे हो जाएगा छः को तीन से करते तो छः तिया अठारह यू, अठारह you plus आठ तिया चौबीस, चौबीस we is equal to तीन बटे चौदह। इसको करते हैं माइनस माइनस माइनस, तो ये तो कट गया। यहाँ से आया आपका माइनस करते हैं तो ये आएगा माइनस टू you और ये आएगा एक बटे पाँच माइनस तीन बटे चौदह। इसको करते हैं सॉल्व तो ये आएगा चौदह पंचा सत्तर और चौदह में से पंद्रह गया, चौदह माइनस पंद्रह, ये minus minus two u, minus two u is equal to ये, तो u is equal to क्या हो जाएगा, u is equal to हो जाएगा माइनस वन बाई सत्तर और into minus one by two.
नीचे या तो माइनस यहाँ पे था तो ये इससे ये कट गया, तो आपका u की वैल्यू आ जाएगा एक बटे एक सौ चालीस, दो से इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो u की वैल्यू आ गई और v की वैल्यू आ गई। अब हमने u की वैल्यू और v की वैल्यू हमने क्या माना था, u बराबर था वन बाई एक्स, तो हम लिखे वन बाई एक्स बराबर में u था, u बराबर में हम लिख सकते हैं 280, तो x बराबर में हो जाएगा, x बराबर में हो जाएगा, सॉरी यहाँ v था, इसको काटने पे v आया है तो v is equal to ये v आया है काट करके, तो आपके पास one by x is equal to जो था आया है u, और u की वैल्यू आया है आपके पास 140, तो यहाँ पे लिखे एक्स, यहाँ पे 140 हो जाएगा, तो x बराबर में 140। इसी प्रकार y, one by y is equal to था v, v की वैल्यू आया था 280, तो y is equal to आ गया 280 क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, तो y और x की वैल्यू आ गई जैसे यहाँ पे भी निकला है। अब यहाँ पे निकला है तो देखिए, लेकिन आंसर अभी पूरा नहीं हुआ, हम जैसे माने थे एक दिन का कार्य उसी प्रकार मानेंगे, आंसर भी देंगे। एक पुरुष एक उस कार्य को कितने दिनों में करता है, तो एक पुरुष दिए गए कार्य को 140 दिनों में करता है और महिला उस कार्य को 180 दिनों में पूरा करता है। इस प्रकार ही आंसर देना है, जिस प्रकार पूछा जाए उसी प्रकार आंसर दिया जाता है। आइए हमेशा की तरह जो सवाल दिए जाते करने के लिए, तो आइए सवाल करें। यहाँ पे पहला सवाल दिया है करने के लिए, धार एक नाव धारा के प्रतिकूल 30 किलोमीटर। इस क्वेश्चन सवाल में दिया हुआ है एक नाव धारा की के प्रतिकूल 30 किलोमीटर पर आवर 30 किलोमीटर तथा धारा के अनुकूल 44 किलोमीटर जाने में 10 घंटे लेती है धारा, तथा 13 घंटे में धारा के प्रतिकूल 40 किलोमीटर और धारा के अनुकूल 55 किलोमीटर जा सकती है। तो धारा की चाल और शांत जल में नाव की चाल ज्ञात करें। तो यहाँ से आप अंडरलाइन करें और इसी के हिसाब से मान माना कि शांत जल में धारा नाव की चाल, नाव की चाल एक्स किलोमीटर पर आवर तथा धारा की चाल Y kilometre per hour है, वाई किलोमीटर पर आवर है। अब कह रहा है धारा के प्रतिकूल तो और धारा के अनुकूल, तो अब हमारा केस हो जाएगा धारा के अनुकूल, यानी धारा के प्रतिकूल स्पीड हो जाएगा, नाव की स्पीड, नाव की चाल धारा के प्रतिकूल और धारा के अनुकूल, धारा के प्रतिकूल, यह क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा दोनों का आपस में घटाव जाएगा। अब नाव जा रही है तो नाव का पहले x और फिर ये x minus y kilometre per hour, और नाव की चाल धारा के अनुकूल, नाव की चाल धारा के अनुकूल, ये आपस में जुड़ जाएगा अनुकूल, तो ये हो जाएगा x plus Y और किलोमीटर पर आवर। अब आते हैं सवाल की तरफ। सवाल कह रहा है तीस किलोमीटर, तीस किलोमीटर धारा के अनुकूल, तो यानी सवाल पे चलते हैं, तो यहाँ पे लिखें तीस और प्रतिकूल कह रहा है तो एक्स माइनस वाई और प्लस चवालीस एक्स प्लस वाई धारा के अनुकूल, ये जाता है दस घंटे में। और दूसरा कहता है, जो कि दूसरा कह रहा है चालीस किलोमीटर, चालीस बटे एक्स माइनस प्रतिकूल कह रहा है, धारा के प्रतिकूल, तो एक्स माइनस वाई और पचपन किलोमीटर, पचपन किलोमीटर धारा के अनुकूल, ये जा रहा है तेरह घंटे में, यहाँ पे दिया हुआ तेरह घंटे, तो यहाँ पे हो गया तेरह। अब हम क्या कर, करेंगे, ये हमारे पास सिचुएशन आ गया, दोनों सिचुएशन आ गया, तो अब इसमें करना है one by x minus y बराबर में पी तथा one by x plus y equal to Q रखने पर, तो क्या हो जाएगा तीस पी प्लस चौवालीस क्यू is equal to दस, और दूसरा हो जाएगा, ये करेंगे तो ये हो जाएगा चालीस चालीस पी प्लस पचपन क्यू is equal to दस। तेरह, इसको मान लेते हैं एक, इसको मान लेते हैं दो। अब चलते हैं हम समीकरण एक और दो की तरफ। तो यहाँ पे बराबर करें पहले इक्वेशन वन और इक्वेशन टू, पहले पी को बराबर करें तो इसको हम मान चार से करें और इसको तीन से करें, और दोनों में समान चिन्ह है तो हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे। तो हम इसको फिर से आए लिखें तो ये हो जाएगा तीस चौके एक सौ बीस, एक सौ बीस पी और प्लस एक सौ छिहत्तर क्यू is equal to चालीस, और ये करेंगे तो ये हो जाएगा एक सौ बीस पी प्लस एक सौ छिहत्तर, ये एक सौ पैंसठ क्यू is equal to तेरह। जब इसको सॉल्व करेंगे, माइनस करना है तो सबका चिन्ह बदल जाएगा, ये हो जाएगा ग्यारह क्यू is equal to तेरह को तीन से करेंगे तो उनतालीस हो गया यहाँ पे, तो एक, तो क्यू की वैल्यू आ जाएगी, क्यू की वैल्यू आ जाएगा एक बटे ग्यारह। ठीक है, अब हम पुनः इसको इक्वेट करेंगे क्यू वाले टर्म को, तो यहाँ पे लिखे इक्वेशन वन और इक्वेशन टू, इसको पाँच से करते हैं गुना और इसको चार से करते हैं तो दोनों में दो सौ बीस हो जाएगा, और माइनस करते सेम साइन के लिए, तो ये हो जाएगा, ये हो जाएगा एक सौ पाँच से करें तो एक सौ पचास पी और प्लस इस चौवालीस को पाँच से करेंगे तो दो सौ बीस क्यू is equal to पचास, और चालीस को पी से कर, चार से कर रहे हैं तो चार तो एक सौ साठ, एक सौ साठ पी प्लस दो सौ बीस क्यू और ये तेरह चौका बावन, और सब में माइनस कर रहे हैं तो ये तो कट गया, ये हो जाएगा minus ten P is equal to minus two, तो टेन से टेन भी कट गया तो पी की वैल्यू आ जाएगा दो बट्टे दस यानी एक बट्टे पाँच। तो इस तरह से हम देख रहे हैं जो कि पी की वैल्यू भी आ गया और क्यू की वैल्यू भी आ गया। अब पी की, पी हमने किसको माना था, आइए पी और क्यू किसको माने थे, तो देखिए पी हमने माना था one by x minus y, one by x minus y is equal to P था, तो पी के बदले हम लिख देते हैं वन बाई फाइव। तो इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो x minus y is equal to आ जाएगा पाँच, और इसी प्रकार क्यू किसको माना था, one by x plus y को, तो ये हो जाएगा one by x plus y is equal to one by eleven. तो इसको करेंगे तो x plus y equal to eleven हो जाएगा। तो अब ये इक्वेशन और ये इक्वेशन इसको मान लेते हैं तीन और इसको मान लेते हैं चार। तो हम तीन और चार को जोड़ेंगे, तो तीन और चार को जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा इक्वेशन तीन प्लस इक्वेशन चार को जल्दी जोड़ते हैं तो हमारे पास आ जाता है एक्स प्लस पहले माइनस है, x minus y equal to पाँच और x plus y equal to ग्यारह। जब जोड़ते हैं तो ये तो कट गया, two two x equal to हो जाएगा सोलह, तो x की वैल्यू हो जाएगा यहाँ पे आठ, x equal to eight. और दोनों को घटाते हैं तीन या पुट करके करते हैं, तीन माइनस चार करते हैं तो ये हो जाएगा x minus y equal to पाँच और x plus y equal to ग्यारह। यदि हम घटाते हैं तो सबका चिन्ह बदल जाएगा, तो ये तो कट जाएगा, तो minus two y equal to हो जाएगा माइनस सिक्स, तो y equal to हो जाएगा माइनस माइनस कट गया तो y equal to three. तो x की वैल्यू और y की वैल्यू आ गया। अब हमने x और y किसको माना था, अब हमने x और y किसको माना था, तो उसी प्रकार लिखेंगे, माना कि तो शांत जल में यहाँ से लिखेंगे शांत जल में नाव की चाल x, तो x के बदले हम क्या लिखेंगे एट, यहाँ पे लिखें शांत जल में नाव की चाल, ये एट है, और धारा की चाल, धारा की चाल बराबर में तीन, लेकिन साथ ही यूनिट भी लिखना है, इसके साथ इसका यूनिट है किलोमीटर पर आवर, ये भी लिखना होगा किलोमीटर पर आवर, ठीक है। अब दूसरा सवाल देखते हैं। दूसरा सवाल है दो महिलाएँ, यहाँ पे भी प्रश्न दो के साथ दो भी ऐड कर दिया, तो दो महिलाएँ तथा पाँच पुरुष मिलकर के एक कढ़ाई को चार दिनों में पूरा करते हैं, जबकि तीन महिलाएँ छह पुरुष उसी कार्य को तीन दिनों में पूरा करता है। तो अब मैंने कहा इस तरह यहाँ से देखिए एक महिला अथवा एक पुरुष द्वारा उस कार्य को करने में लगा समय, तो यहाँ पे लिखे माना कि, माना कि एक महिला द्वारा कार्य करने में लगा समय एक्स दिन और एक पुरुष द्वारा कार्य करने में लगा समय वाई दिन, तो दोनों का एक एक दिन का कार्य कितना हो जाएगा, एक महिला के एक दिन में कितना करेगा तो एक बट्टे एक्स हो जाएगा और ये एक बट्टे वाई हो जाएगा। अब प्रश्न की तरफ आते हैं। प्रश्न हमारे पास है, कह रहा है दो महिला, दो महिला और पाँच पुरुष मिलकर के, तो यहाँ पे लिखें दो महिला है, दो महिला यानी दो और महिला है एक दिन में तो दो बटे एक्स और प्लस पाँच बटे वाई is equal to चार दिनों में कर रहे हैं तो एक दिन का कार्य क्या हो जाएगा एक बटे चार, एक दिन में ही निकालना है। और दूसरा हो जाएगा इक्वेशन है तीन महिला, तीन महिला और छः पुरुष, तो तीन बटे एक्स प्लस छः बटे वाई is equal to एक बटे तीन। ये आपका इक्वेशन की तरफ आ गया। अब रख लेते हैं, माना कि या रखने पर भी one by x is equal to U तथा one by y is equal to V रखने पर क्या हो जाएगा समीकरण, आपके पास समीकरण हो जाएगा दो, दो you plus पाँच we equal to एक बटे चार, और ये हो जाएगा तीन you plus छः we equal to एक बटे तीन। अब इसको समीकरण एक और इसको समीकरण दो माने। अब किसी एक को बराबर करते हैं, समीकरण एक और एक और यहाँ पे दो। अब जब हम पहले वाले को बराबर, यू वाले को बराबर करते तो इसको तीन से करें और उसको दो से, तब तीन दूना छः हो जाएगा और माइनस करें क्योंकि समान चिन्ह है, तो यह हो जाएगा छः you plus पाँच दूनी पाँच तिया पंद्रह we is equal to तीन बटे चार, और ये करेंगे दो से तो छः you plus छः दूनी बारह we is equal to एक बटे तीन है तो दो बटे तीन हो जाएगा, दो बटे तीन, दो बटे तीन माइनस कर रहे हैं तो ये चिन्ह हो जाएगा, सबका बदल जाएगा तो ये तो कट गया, और ये आपका आ गया तीन we is equal to तीन बटे चार माइनस दो बटे तीन। अब एलसीएम लेंगे तो ये हो जाएगा बारह, तीन तिया नौ में से आठ गया तो एक बटे बारह, तो we is equal to हो जाएगा एक बटे छत्तीस। एक तो ये आ गया वी की वैल्यू। अब यू वाले टर्म बराबर आ, आ, कर लिया, वी वाले टर्म को बराबर करते हैं तो यहाँ पे लिखें इक्वेशन, इक्वेशन वन और ये टू। अब पंद्रह है, सॉरी आपके पास इक्वेशन ये था, तो इसको करें पाँच, इसको पहले को छः से दूसरे को पाँच से, तो पहले को छः से करते हैं और दूसरे को पाँच से, और चिन्ह दोनों में सेम है तो माइनस करेंगे। अब ये हमारे पास आ जाएगा तीन दूनी छः, छः से कर रहे तो छः दूनी बारह, you plus छः पंचे तीस, you plus तीस we is equal to छः बटे चार, और ये हो जाएगा नीचे वाला पाँच से करें तो पंद्रह you plus तीस we is equal to पाँच बटे तीन, माइनस करें ये ये तो कट जाएगा तो माइनस तीन you is equal to हो जाएगा छः बटे चार माइनस पाँच बटे तीन। जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा चार तिया बारह और छः तिया अठारह में से बीस गया तो माइनस दो माइनस दो तो इसको सॉल्व करेंगे माइनस तीन यू तो माइनस से माइनस चला जाएगा, ये दो से करेंगे तो छः हो जाएगा तो you is equal to हो जाएगा एक बटे छः तिया अठारह। ये u की वैल्यू आ गया और ये v की वैल्यू आ गया। अब हमने u और v किसको माना था? <coughs> U माना था one by x equal to u और one by y equal to, तो one by x equal to u था, u के बदले वन बाई अट्ठारह एटीन हो जाएगा, तो x बराबर क्या हो जाएगा अट्ठारह। ठीक है, इसी प्रकार v किसका था, v था one by y equal to v था, v के बदले हो जाएगा वन बाई थर्टी सिक्स, तो y की वैल्यू हो जाएगी थर्टी सिक्स। अब x बराबर अठारह और y बराबर, तो अब आंसर सवाल में हमने ये लिया था तो ये लिखेंगे यहाँ पे आ, एक महिला द्वारा किए गए कार्य करने में लगा समय बराबर में यहाँ पे x के बदले क्या आया अट्ठारह, तो यहाँ पे यहाँ से लिख करके फिर लिखेंगे अट्ठारह दिन, यहाँ पे अट्ठारह दिन, और एक पुरुष द्वारा कार्य करने में लगा समय यहाँ पे छत्तीस दिन। ठीक है, ये था आज का वर्कशीट। अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।